असलाम लेकुम मेरे नाम जैमीनों से हैं उमीद कहता हूं कि आप सब खेले से होंगे आज की वीडियो के अंदर हम डिसक्स करने वाले हैं FIA 8 और इंस्पेक्टर का मौक टेस्ट 11 इससे पहले कि तो 10 मौक टेस्ट हैं हर टेस्ट के अंदर मुझूद है 50 50 most important questions वो भी मेरे चैन ने पहली दफ़ा जो है वो कब जो है वही सल लिया तो इसका अंसर हमारे पास है 1948 वास्ट कैप्टन ऑफ 2014 फीफा वर्ल्ड कप विनिंग टीम फॉर्म जर्मनी तो इस question के दर हमें यह पता चला कि जो 2014 का फीफा वर्ल्ड कप था उसके जो वीनर थी वो टीम थी जर्मनी पास है what is the nickname of Manchester City of Football Club जो Manchester City of Football Club उसका निकनेम जो है वो क्या है तो इसका अंसर हमारे पास है The Citizens यह बहुत important questions आपने यार रखने कि जो Manchester City of Football Club उसका निकनेम है The Citizens Hanoi is the capital of which country? Hanoi जो है वो कौन से मुलक का जो है capital है तो इसका अंसर हमारे पास है वेतनाम तो यह चीज़ आपने यार रखने कि Hanoi is the capital of वेतनाम तफसीर दार-ul-मनसूर was written by तफसीर दार-ul-मनसूर जो है वो किस ने लिखी तो इसका अंसर हमारे पास है इमाम जलाल-दीन सहूती इमाम जलाल-दीन सहूती ने जो है यह लिखी थी तफसीर दार-ul-मनसूर भत is the currency है वो भत जो है वो किस मुलक की currency है तो इसका अंसर हमारे पास है Thailand तो इस चीज़ आपने यार रखने कि भत जो है वो Thailand की currency है next question महरे पास है LAC is a border among which countries ठीक है LAC जो है वो किस जो कौन सी country है जिनके तर्मयान ये एक border है इसका नाम है LAC तो इसका अंसर महरे पास है China in India चाइन और इंडिया की तर्मयान एक border है जिसको LAC कहा जाता है और LAC की abbreviation भी आपको याद रहने चाहिए ये line of actual control ठीक है ये चीज़ आपने नहीं भूलनी कि LAC जो है वो चाइन और इंडिया की दर्मयान एक border है और LAC की abbreviation line of actual control जफना city is located in जफना city जो है ये कहां पर located है तो इसका आंसर हमारे पास है स्री लंका तो ये चीज़ आपने या रखने कि जो जफना city है वो स्री लंका में located है नगोर्णो कराबक dispute जो है वो एक region है ये कौन से दो कंट्रिस के दर्मयान ये डिस्प्यूट है ये वाला region नगोर्णो कराबक तो इसका आंसर हमारे पास है अजरबाइजान एंड अर्म फिर्स प्रेजेंट ये ना फोरे पयले प्रेजडिन्ट रिशियन फईरिशन की जो है वो कौन थे तो इसका अंसर हमारे पास है इबने खुल्दून तो यह चीज़ आपने यह रहें कि जो असाबिय को concept है वो इबने खुल्दून ने दिया था नेक्स कोशे मारे पास है वो वास दे फाउंडर ओफ गुपता डाइनस्टी गुपता डाइनस्टी के फाउंडर जो है वो बानी जो है वो कौन थे तो इसका answer हमारे पास है चंदरा गुपता यहाई छो है वो गुपता डाइनस्टी के Jन वह वो फाउंडर थी next questionрий हमारे पास है which animal is known as the man's best friend कौन से animal जो है वो man's best friend जो है वो जाना चाहता है तो इसका answer हमारे पास है dog so dog is known as the man's best friend next question हमारे पास है A starfish is not to have how many arms Starfish का अपने नम सुना होगा और आपको ये भी पता होगा कि वो एक star की तरह होती है और उसके different arms होते है तो आपने इस question के अंदर बताने कि starfish के जो है वो कितने arms होते है तो इस कांसर हमारे पास है 5 arms तो usually 98% जो है वो starfish के जो arms होते है वो five होते है occasionally हो सकता है कि अगर उसका जो arm है वो तूट गया हो तो हो सकता है आपको कहीं पर four देखने को मिल जाए या there may be a possibility के six भी देखने को मिल जाए लेकिन अगर हम generally बात करें तो five arms होते है एक starfish के next question हमारे पास है which flightless bird is known to be the emblem of New Zealand एक ऐसी bird है जो के ओर नहीं सकती लेकिन वो New Zealand का कौमी जो है वो एक emblem है कौमी निशान है जो कि उनके जो है उनकी team को भी कहा जाता है अगर आपने cricket match अगर आप देखते हैं तो इसका अंसर हमारे पास है kiwi bird kiwi bird जो है वो the kiwis भी कहा जाता है New Zealand की cricket team को बर्ड़ज नेक्स कुश़े मारे पास है which bird is known to have waterproof feathers एक ऐसा भी परिंदा है bird है जिसके waterproof feathers होते हैं यानि कि वो औराम से जो है वो पानी के इनत आए सकते है उसके waterproof feathers होते है तो इसका अंसर हमारे पास है duck duck एक ऐसा bird है जिसके waterproof feathers होते है next question हमारे पास है what is the only continent in the world known to be a snake free एक ऐसा continent भी है दुनिया के अंदर जहां कोई भी snake नहीं है तो इसका answer हमारे पास है Antarctica तो आपने यहार रखने के Antarctica एक ऐसा continent है जहां पर कोई भी साफ वगरा नहीं है next question हमारे पास है what is the name of the animal which keeps growing until its death एक ऐसे animal का नाम आपको बताना है कि जो ग्रोग करता रहता है जब तक कि उसकी मौत नहीं हो जाए तो इस का answer हमारे पास है lobster तो lobster के एकसा kind of animal है जो कि ग्रोग करता रहता है अपनी death तक यानि कि उसकी ऐसा नहीं कि जो ग्रोग करता रहता है हलांके जब तक उसको मौत नहीं आ जाए next question हमारे पास है a trialator agreement signed between the अच्छे सबसे पहले आपको यह बात बताता चलों कि जो trialator agreement का मतलब होता है trial का word आ गया है तो it means तीन मुलकों के दरम्यान यह agreement हुआ तो अब वो तीन मुलक जो हैं वो कौन से थे वो है यूए पी यानि के अजवेकिस्तान अफगानिस्तान पाकिस्तान इसलामबाद में हुआ और मौाइदा यह जो agreement है किसलिए होगा कितने किलोमेटर का rail link जो है वो बनाएंगे और यह हुआ जुलाई 19, 2023 यह 19 जुलाई 2023 की बात हो रही है कि एक ट्राइलेटर एग्रिमेंट हुआ बिट्वीन अजवेकिस्तान अफगानिस्तान और पाकिस्तान इसलामबाद के अंदर कि वो कितने किलोमेटर rail link जो है वो बनाएंगे तो इसका अंसर हमारे पास है 573 किलोमेटर तो ट्राइलेटर इस एक क्वेश्चन के अंदर आपको चार-पांच बाते बता चलगी ट्राइलेटर एग्रिमेंट जो कि जिसको UAP का जाता है जो कि त्रीन कंट्रीज के दिरम्यान हुआ लाइक औस बेकिस्तान अफ़कानिस्तान और पाकिस्तान की दर्मयान हुआ कहां पे हुआ इसलामबाद में हुआ और कब हुआ 19 जुलाई 2023 को हुआ कि कितने किलोमेटर की रेलिंग जो है वो बनेगा तो उसका आंसर हमारे पास है 573 किलोमेटर तो इसमें से कोई भी कॉश्च आपसे यह आपसे यह जा सकती है 19 जुलाई 2023 कि मूव करते हैं नेक्स क्वेश्चन की तरफ कुश्चन नमर्ट हमारे पास है हुआ है पाकिस्तन क्रिकेट टीम का जो क्रॉंट हैड कोच हैं वह कौन है तो इसका अंसर हमारे पास है ग्रैट ब्रैट ब्रैट बन्ट जो है व हुआ है तो इसका अंसर हमारे पास है 6 माई 2023 तो आपने या रखने के 6 माई 2023 को ट्राइलेटरल डायलोग हुआ ब्ट्वीन दे चाइना पाकिस्तान और अफगानिस्तान को इसका अंसर हमारे पास है शेबाज श्रीव वह इसका अंसरा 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 हमारे पास है शेबाज श्रीव तो उनों ने पाकिस्तान को रेंक किया था in reporters without borders press freedom index के मताबिक तो इसका अंसर हमारे पास है 150 so Pakistan was ranked 150th in the press freedom index in the reporters without borders जो कि 2023 की report है next question मारे पास है after how many years has the foreign minister of Pakistan visited India कितने सालों के बाद जो foreign minister of Pakistan के उन्होंने इंडिया का visit किया है तो इसका अंसर हमारे पास है 12 years तो ये चीज़ आपने या रिखने के 12 साल के बाद foreign minister of Pakistan visited India next question मारे पास है who becomes second fastest Asian better to score 12,000 runs कौन जो है वो दूसरे fastest Asian better बने जोने ने तेस तरीन 12,000 score की है तो इसका अंसर हमारे पास है Baba Razum so Baba Razum becomes the second fastest Asian better to score 12,000 runs next question मारे पास है which Pakistani is among the 100 most influential people of 2023 by the time magazine कौन सा Pakistan जो है 100 most influential people में आया है 2023 के time magazine के अंदर तो इसका अंसर हमारे पास है Shiri Rehman so Shiri Rehman is among the 100 most influential people of 2023 by the time magazine next question मारे पास है Sepra stands for Sepra की abbreviation आपको इस question के अंदर बतानी है तो इसका अंसर हमारे पास है Synth Electric Power Regulatory Authority तो ये चीज़ आपने नहीं पुछ नीं Sepra stands for Synth Electric Power Regulatory Authority next question मारे पास है who is the current captain of Pakistan Women's Cricket Team Pakistan Women's Cricket Team के current captain जो है वो कॉन है तो इसका अंसर हमारे पास है Bisma Maruf so Bisma Maruf जो है वो current captain पाकिस्तन Women's Cricket Team की who is the current DG Rangers Synth current DG Rangers Synth जो है वो कॉन है तो इसका असर हमारे पास है Major General अजरबकास तो यह चीद आपने यार रिखने हैं कि Major General अजरबकास यह वो current DG है रेजन सिंद्ध के Next question हमारे पास है Who is the current IG of National Highways and Motorway Police NHMP इसकी भी abbreviation आपसे exam में पुछे जा सकती है कि NHMP यानि कि National Highways and Motorway Police के जो current IG है Inspector General है IG की भी आपसे abbreviation पुछे जा सकती है Inspector General NHMP की भी आपको पता चल गए अब आपने दो बाते इस question में से आपको पता चल गए अब आपने पताने कि current IG कौन है NHMP के तो इस कहां से हमारे पास है सुल्तान अली खाजा तो सुल्तान अली खाजा आज जो है वो current IG है कुंसी लेडी क्रिक्टार हैं पाकिसान अली खाजा, जो हो भी रसीव हुआ है तो इसका आपने पास है बिश्मा मारूफ, जो के किaserविंग ए 9-ileAM केप्टन आप प्र catch आप पाकिसान वोमेंस क्रिकेट टीम तो वो उनहीं को हलाल भी इमतियास अव़ाड जेब वो बो भी रेसीव होगा है रbok विजई कीकेटर ओ प्सांघ कीकेटर को तो इसका अंसर हमारे पास है Babar Azzam Babar Azzam also received सितारे अंसर हमारे पास है इसके अंदर किसको प्लेयर अफ़ द सिरीज का वार्ड मिला है तो ये भी विभी क्षिशन आपस एक्जाम में पुछे जा सकता है तो इसका अंसर हमारे पास है एसान उला तो एसान उल्ला को जो है वो प्लेयर अफ दे सिरीज अवार्ड मिला है PSL के आट्फ में डेशन दोहदा थेस के अंदर पाकिस्तन सुपर लिग यानि कि PSL 2023 सेशन एट वाज वन बै जो सीजन आप कह सकते हैं तो सीजन एट जो है वो किस ने कौन सी जो है वो टीम ने विन किया तो इसका अंसर हमारे पास है लहूर कलंदर्स तो लहूर कलंदर्स ने PSL एट जो है वो विन किया हुआ है तो आपने याद रखना है कि मिस्टर इक्राम उल्ला खान जो है वह किसके मीट को कहते है तो इसका अंसर हमारे पास है गोट यानि कि बकरी के गोश्ट को चिववान कहा जाते है आपके सामने था कि गोट की मीट के गोट को मीट होता है उसको का जाता है चेवान और गोट की मीट होता है उसको काई जाता है वेनिसन The one who knows many languages एक ऐसा शक्स जिसको बहुत ज़दा languages का पता होता है उसको क्या कहते है तो इसका आंसर हमारे पास है Polyglot तो polyglot एक ऐसा person है जो कि काफी ज़दा languages जानता है Polyandry means Polyandry का मतलब क्या है तो इसका आंसर हमारे पास है A woman having more than one husband एक ऐसी खातून जिसके एक से ज़दा खामंद हो उसको हम कहते है polyandry A group of graphy is known as Group of graphy ज़राफा जो है उसका group को क्या कहते है तो इसका आंसर हमारे पास है Tower A lady who remains unmarried एक ऐसी खातून जो के गहर शादी शुदर रह जाती है उसकी शादी नहीं हो पाती है और उसकी उमर जाबर जादा हो जाती है यानि कि वो भी तक remains unmarried रहती है ऐसी लेडी को क्या कहते है तो इसका आंसर हमारे पास है Spinster ये one word substitution के question भी आप से exam में पुछी जाते हैं English के portion के एंदर तो ये वो questions है A lady who remains unmarried उसको हम कहते है spinster A person fluent in two languages is known as एक ऐसा शक्स जो कि दो languages में बहुत जादा fluent है तो इसको क्या कहते है तो इसका आंसर हमारे पास है bilingual यानि कि for example अगर आपको English भी आती है और आपको जो है वो उर्दू भी आती है तो you are a bilingual person यानि कि आपको दो languages जो है आप उसमें fluent है A form of written languages for the blind people is known as form of written language है जो के अंधे लोगों के लिए होती है उसका एक procedure है ठीक है एक procedure भी पूरा system है ठीक है तो इस form of written language को blind people के लिए क्लिए क्लिए क्या कहते है तो इसका आंसर हमारे पास है braille और ये पूरा system जो है इसको कहते है braille system A person who collects or has a great love of books is known as एक ऐसा शक्स जो बहुत जज़ा करने का और वो books के लिए बहुत ज़ा प्यार रखते है ऐसा शойд को क्या कहते है तो इसका अंसर हमारे पास है Biblio file Biblio file हम इसका शेक्स को कहते है जो इसको books है है वो Cut है करना जोड़णा और collect करने का बहुत हदा शौक होता है अब person who is controlled by wife एक ऐसा शेख्स की यो कि अपनी wife की तुरह से controlled होता है ऊस शेख्स को क्या कहते है इस नगे time टो हैंन पीट so Aus the end compens एक ऐसा person हैु इस is controlled by his wife Videos of close he is called us yang Tillie Qlose places होती है तंग तंग जगह होती है जैसे कि लहोर की कुछ गलियों में आप गए होगे बहुत ज़्यादा closed है यह कुछ ऐसे areas होते हैं कुछ ऐसे places होते हैं which are very confined and closed तो उसका जो डर है उसको क्या कहते हैं तो इसका answer हमारे पास है claustrophobia ठीक है तो इस दर को हम कहते है claustrophobia and a person जिसके अंदर ये fear है closed places का उसको हम कहेंगे claustrophobia और इस fear को हम क्या कहेंगे claustrophobia next question मारे पास है one who offers his service without charging for it एक ऐसा शक्स जो कि अपनी services offer करता है लेकिन वो इसके लिए चार्ज नहीं कोई करता तो उसको क्या कहते है तो इसका answer हमारे पास है volunteer volunteer एक ऐसे चीज़ है जो कि हम we are willing to provide the services without charging for it तो हम इसके लिए volunteer कहलाएंगे next question मारे पास है heating element of an electric heater is made up of एक जो electric heater होता है उसका जो heating element होता है वो किस चीज़ का बनावा होता है तो इसका answer हमारे पास है nichrome तो यह चीज़ आपने यह रखने है कि जो एक electric heater होता है जो कि आप सर्दियों में use करेंगे उसके अदर एक heating element होता है वो nichrome का बनावा होता है next question हमारे पास है the human blood is divided into mainly जो इनसानी खून है वो कितने groups में divided है तो इसका answer हमारे पास है four blood groups so human blood जो है four blood groups में जो है वो divided है ठीक है आपको पता है कि वो blood groups कौन कौन से है blood group A, blood group B, blood group A, B and blood group O अब इसकी भी आगे different जो है वो categories like A, positive A, negative लेकिन वो अगर हम mainly बात करें तो four main blood groups होते है human की तो यह थी आज की वीडियो जिसके अंदर में 50 most important questions को discuss किया हूं में इतकता हूं कि वीडियो आप लिए बहुत ज़ाद informative और useful रहेगी और वीडियो आपको पसंद लिए तो करने चैनल को subscribe भी करने तक कि आने वाले मजीद mock test quizzes और जितनी भी वीडियोज है वो आप मिसना करें और आपकी preparation जो है वो अच्छी से अच्छी हो जाए तो मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो ये quiz में तब तक अपना बहुत दर ख्यार रखें वालदान की जो है वो फर्माबदारी करिए वस्सलाम